बिजनौर में संदिग्ध परिस्थिती में युवती की मौत हो गई परिजनों ने गाव के लोगों पर गला घोटकर हत्या करने का आरोप लगाया है सेकडों ग्रामीनों के साथ युवती के परिजन एसपी दफ्तर पहुँचे और आरोपियों के खिलाफ कारवाई की मान की मामला बिजनौर शहर कोतवालिक शेत्र के गावरी बुजुर्ग इलाके का है जहां के सेकडों लोग कई ट्रैक्टर ट्राली में इकठा होकर मंगलवार की दोपहर एसपी दफ्तर पहुचे और एसपी को परार्थना पत्र देते हुए युवती के हत्या आरोपियों के खिलाफ कारवाई की मान की पुलिस को दिये प्रार्थना पत्र में पीरित महिला ने बताया कि वह विध्वा महिला है और उसकी एक बेटी और एक बेटा है बेटी इंटरमीडियेट की छात्रा है पीडित महिला का कहना है कि गाव के ही रहने वाली 2-3 लड़किया उसकी लड़की से मिलने के लिए उसके घराया जाया करती थी इन लड़कियों के साथ गाव का ही सुरेंद्र पुत राकेश और एक अन्य लड़का बिट्टु इन लड़कियों के माध्यम से उसकी बेटी से संबंध बनाना चाहता था, जिसको उसकी बेटी ने मना कर दिया था इन लोगों ने कई बार उसकी बेटी का जान से मारने की धमकी वीदी की हमारे ग्रूप में नहीं रहेगी तो तुझे वह तेरे भाई को भी जान से मार देंगे पीडिता का आरोप है कि 12 जून की शाम को 6 बजे बजे आरोपी पक्ष उसकी बेटी को अकेला देखकर घर में घुसाया और उसके साथ मार पीट की पीडिता ने रोकने का प्रयास किया तो सभी आरोपियों ने रसी धून कर उसके गले में फंदा डाल कर गला घोर दिया और उसकी हत्या कर मौके से फरार हो गए आप देख रहे हैं हमारे सहयोगी समवाददाता नीरच पाल की यह खबर जनादेश भारत न्यूस चैनल पर पिचरी बनाता करना ये वीडियो कौन सी बनाता हूँ हिरो है मैं बेज़ू आप पर वह रोम यूपों में लिखता है अपने कूँ और अपने नाम का गई जम मनीशा का नाम जोडता है पत्नी प्यार मेरा प्यार मनीशा तो यह मत गेरूँ आपको तो उसके बाद उन्हों पकड़े घर पर कोई था नहीं कुछ लोड़े जाड़ू लगा ती खैंच के ले गए और उसकी नार भोलती क्या नाम है लड़कों का लड़के का नाम सुरेंदर दोस्ती साथ हो देखे वह देखे नी तो साथ में मूँ भेजे रहों है तो नोग भवा मारे पास और उन्ह सबस्ते होआ़ को दो